हेलो एवरीवन, स्टार्ट करते हैं fifth class EVS looking around के चैप्टर वन से, जिसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं Super Senses के बारे में। ठीक है, अब नीचे कुछ एग्जाम्पल्स दिए हैं और पूछा है कि has this ever happen to you, मतलब क्या ये चीज़ें आपके साथ कभी हुई हैं। जैसे कि you were eating in the playground and eagle flew down and took away your roti. मतलब कि आप क्या कर रहे थे, आप प्लेग्राउंड में बैठ के कुछ खा रहे थे, ठीक है, फिर एकदम से एक ईगल आया और उसने क्या किया, वो आपकी रोटी को ले गया। तो उसने पूछा है कि आपने कभी ऐसा कुछ ऑब्जर्व किया है। You drop something sweet on the ground. आपने क्या किया, कुछ मीठा आपसे गिर गया, कहाँ पे, ग्राउंड पे। कुछ देर बाद वहाँ पे एंट्स जो होती हैं वो कलेक्ट होना शुरू हो गई, उस मीठे के आसपास वो एंट्स कलेक्ट होना शुरू हो गई। उसके बाद है as you walked softly past a sleeping dog its ears shot up at once. मतलब कि एक डॉगी था, वो सो रहा था, आप उसके पास से निकले और जैसे ही आप उसके पास से निकले उसके कान खड़े हो गए। तो क्या आपने ऐसी चीजें ऑब्जर्व करी हैं? अब यहाँ पे क्या लिखा है उस सबके निचोड़ में, लाइक उस सबके इकट्ठा मिला दे तो क्या लिखा है, animals also have different senses. जैसे ह्यूमन बींग्स के अंदर बहुत सारी सेंसेस होती हैं, हम देख सकते हैं, हम टच कर सकते हैं, हम फील कर सकते हैं, हम स्मेल कर सकते हैं। सेम वे में एनिमल्स जो होते हैं उनके पास भी क्या होती है, बहुत सारी डिफरेंट सेंसेस होती हैं। They can see, hear, taste, smell and feel. मतलब वो देख सकते हैं, हियर सुन सकते हैं, they can test, test कर सकते हैं, स्मेल कर सकते हैं मतलब सूंघ सकते हैं, और फील, कोई भी चीज़ को फील कर सकते हैं। समझ लो मैंने एक ठंडी सी सरफेस को टच किया और मैं टच मतलब मैं फील कर पा रही हूँ कि ये ठंडा है। तो ये चीज़ें अगर ह्यूमन बींग्स में होती हैं तो एनिमल्स में भी होती हैं। Some animals can see their prey from far away. अब कुछ एनिमल्स क्या करते हैं, प्रे, प्रे का मतलब क्या है, फॉर एग्जाम्पल एक टाइगर है जो कि एक डियर के पीछे भाग रहा है, तो टाइगर का जो प्रे है उस टाइम पे वो कौन है, डियर। तो ये प्रे होता है। अगर किसी को मारना है, खाना है, तो जो उसके पीछे भाग रहा है और जिसके पीछे वो भाग रहा है, तो फॉर एग्जाम्पल टाइगर डियर के पीछे भाग रहा है तो डियर टाइगर का प्रे हुआ। Some can hear even the faintest sound, मतलब बहुत ही हल्के साउंड्स जो होते हैं उनको कुछ एनिमल बहुत आराम से सुन लेते हैं। Some animals can find their friends by their smell. कुछ एनिमल्स अपने दोस्तों को ढूंढ लेते हैं कैसे, उनकी स्मेल से। मतलब उनको पता चल जाता है कि उनके फ्रेंड्स आसपास हैं, उनकी स्मेल से पता चल जाता है। और इसी तरह से ये जो एनिमल वर्ल्ड है, because हम लोग अभी एनिमल्स के बारे में पढ़ेंगे, इसमें बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं अमेजिंग सेंसेस के। ये सारी चीज़ें देखना, सुनना, स्मेल करना, टेस्ट करना, फील करना, these all come under senses. तो एनिमल वर्ल्ड भी इन सेंसेस से पूरा फिल्ड है। It's not like just human beings are related to it, but बहुत सारे एनिमल्स और ये सारी चीजें भी आपस में लिंक्ड हैं। Now how does the ant recognise a friend, यानी कि जो एंट होती है वो फ्रेंड को रिकॉग्नाइज कैसे करती है। An ant was going along on the ground. एक बार क्या हुआ, एक एंट चल के जा रही थी ग्राउंड पे। It saw a group of ants coming from the other side. उस एंट ने देखा कि दूसरी साइड से कोई और ग्रुप आ रहा है, किसका? एंट का। The first एंट, जो यहाँ से एंट जा रही थी, quickly came back to its hole. वो एंट फटाफट से अपने होल में, क्योंकि ये छोटे-छोटे होल्स में रहती है ना एंट्स, तो वो अपने होल में वापस आई। The ant guarding the hole, और वो एंट जो होल को गार्ड कर रही थी उसने उस एंट को रिकॉग्नाइज किया। रिकॉग्नाइज किया मतलब पहचाना और उसको अंदर आने दिया। ठीक है, अब यहाँ पे दो क्वेश्चन पूछे गए हैं। थिंक एंड टेल me, how did the ant know that the other ant were not from its group? And second है, how did the guard ant recognize this ant? अब होता क्या है कि जो एंट होती है वो कैसे पहचानती है कि दूसरी एंट उसके ग्रुप की नहीं है। भाई they have variety of senses, वो सूंघ सकते हैं, देख सकते हैं, they can hear. By using these senses, they can identify if the other ant is from their group or not. वो इन सेंसेस को यूज करके ये आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि वो दूसरी एंट उनके ग्रुप की है या नहीं। एंड जो गार्ड कर रही थी, because यहाँ पे हमने देखा था ना कि एक एंट गार्ड करती है होल को और उसने रिकॉग्नाइज किया कि कोई एंट आ रही है और उसको आने दिया। तो ये जो गार्ड कर रही थी उसने कैसे रिकॉग्नाइज किया? भाई उसने अपनी स्मेल यूज करके, सेंस ऑफ स्मेल को यूज करके रिकॉग्नाइज किया कि अच्छा वो आ रही है, उसको आने देते हैं। उसके बाद है try this and write, write drop some sugar jaggery. Jaggery का मतलब क्या होता है? गुड़ होता है। शुगर you all know, चीनी या फिर कोई भी स्वीट चीज़ आप ग्राउंड पे डालिए और आपको तब तक वेट करना है जब तक एंट वहाँ पे नहीं आती। अब देखो उसके बाद क्वेश्चंस हैं कि कितना टाइम लगा एंट को आके। ये एक्टिविटी आप कर सकते हो बट मम्मी से पूछ के करना। Did one ant come first और a group of ant come together, came together? एक एंट पहले आई या पूरी का पूरा ग्रुप आया? और खाने के साथ एंट ने क्या किया और वो वहाँ से कहाँ जाते हैं और ये मूव करते हैं, लाइन में मूव करते हैं या नहीं करते हैं। So these things are for you, आप कर सकते हो पर मम्मी से पूछ के करना अगेंस्ट। Now ओके, और दूसरी चीज़, जब एंट ये सब करेंगी तो आपको क्या करना है, अ, बिना उनको हार्म करे उनका रास्ता ब्लॉक करना है थोड़े टाइम के लिए। For example if they are moving like this, you can just you know, uh, block their way, वहाँ पे खड़े होके, बट उन पे नहीं खड़े होना है, उनको हार्म नहीं होना चाहिए। It's not good to harm any animal, but you can identify या you can you know, uh, do this experiment कि वो क्या करती हैं जब आप उनका रास्ता ब्लॉक करते हो तो। उसके बाद है, Many years ago, a scientist did many experiment like this. ऐसे ही एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट किए इस तरह के। He fa-, found out that as the ants move, they leave a smell on the ground. उन्होंने क्या पाया उन साइंटिस्ट ने कि जब एंट मूव करती हैं वो एक स्मेल छोड़ते हुए जाती हैं ग्राउंड पे, ठीक है। They leave a smell on the ground, वो ग्राउंड पे स्मेल छोड़ती हैं और जो दूसरी एंट्स होती हैं वो उस स्मेल को फॉलो करती हैं, ठीक है। एंट ने क्या किया, स्मेल को छोड़ा और दूसरी एंट उन, अ, स्मेल को फॉलो करती हैं। Now can you guess why the ants behave like that when you blocked their path? उसने क्या बोला कि अब आपको पता चला कि कैसे जो एंट्स थी उन्होंने बिहेव किया जब आपने उनका रास्ता ब्लॉक कर दिया था। ओके, अब हम क्या करने वाले हैं, हम नेक्स्ट लाइन में पढ़ने वाले हैं। ओके, अब देखो, आ, यहाँ पे हमने पढ़ लिया। तो ये एक्सपेरिमेंट से क्या हुआ कि अगर एक एंट यहाँ से ऐसे ऐसे मूव कर रही है तो वो स्मेल छोड़ती हुई जा रही है, इसलिए बाकी की एंट भी उसके पीछे पीछे यहीं से जा रही है। बट बाय लक अगर आपने उसको ब्लॉक कर दिया तो ये एंट यहाँ मुड़ने की जगह यहाँ मुड़ जाएगी। जब ये यहाँ मुड़ेगी तो बाकियों को कैसे पता चलेगा, क्योंकि पहली वाली एंट ने रास्ता छोड़ दिया, मतलब स्मेल छोड़ दी। तो इस तरह से सबको पता चल जाता है। Now, have you ever been troubled by mosquitoes? Just think, how do they know where you are? अब वो पूछ रहा है कि मॉस्किटो ने कभी आपको ट्रबल किया है, परेशान किया है? मॉस्किटो, मॉस्किटोज ने तो, मच्छरों ने तो सबको परेशान किया है, लेकिन वो पूछ रहा है कि उन्हें कैसे पता चलता है कि आप कहाँ पर हो। Mosquitoes can find you by the smell of your body. Mosquito कैसे हमें ढूंढते हैं? स्मेल से, बॉडी की स्मेल से। They also find you by the smell of the sole of your feet and the heat of your body. ये तो बड़ी नई चीज़ पता चली कि हमारे जो पैर के नीचे का पार्ट होता है, सोल होता है, वहाँ से प्लस हमारी बॉडी हीट से मॉस्किटो हमें बड़े इजीली ढूंढ लेते हैं। ठीक है, अब एक एग्जाम्पल और दे रखा है। मैं एक सिल्क वॉर्म हूँ, मैं नहीं हूँ, वो अपनी बात बता रहा है। मैं एक अपनी फीमेल वॉर्म को ढूंढ सकता हूँ बहुत दूर से, बहुत किलोमीटर दूर से, जस्ट बाय हर स्मेल। मैं उसकी स्मेल से ढूंढ सकता हूँ। तो ये अभी हमने स्मेल पढ़ा, ठीक है, यहाँ पे भी देखा हमने कि कैसे मॉस्किटो हमें हमारी स्मेल से ढूंढ सकते हैं। Now Have you seen a dog sniffing here and there? क्या आपने देखा है कभी डॉग्स को स्निफ करते हुए? Here and there they sniff. What do you think it it is trying to smell? और आपको क्या लगता है कि वो क्या स्मेल uh, करने की कोशिश करते हैं? Dog mark out their own area on the road. Okay, this is something interesting. Dogs क्या करते हैं, वो अपने एरिया को मार्क करते हैं, ठीक है। ये तो मैंने भी बहुत बार देखा है कि भाई ये मेरा एरिया है। They can make out if another dog has come into their area by the smell of its urine or potty. यानी कि वो ये पता लगा लेते हैं कि कोई और डॉग उनके एरिया में आया है या नहीं आया है। कैसे? उसकी यूरिन की स्मेल से और उसकी पॉटी की स्मेल से, ठीक है। क्योंकि डॉग्स जब बाहर जाते हैं दे यूरिनेट, ओके, और हर जगह दे do not urinate, वो देख के करते हैं, सूंघ के करते हैं। So that is their way. अब कुछ इनका आपस में सिग्नलिंग होती होगी, बट हमने क्या सीखा कि डॉग्स जो होते हैं they mark out their own areas road पे, और दूसरे एनिमल्स अगर आए हैं, दूसरा डॉग अगर उनके एरिया में आया है तो they can identify it. Okay. Hmm. अच्छा देखो, In what ways do human beings make use of this special sense of smell of dogs? कि मतलब जो ह्यूमन uh, बीइंग्स होते हैं वो कैसे फ़ायदा उठाते हैं इस सेंस ऑफ स्मेल का, ठीक है। मतलब अब आप देखो, हमने देखा होगा कई बार क्या होता है, आप टीवी में देखते होंगे कि एक डॉग जा रहा है और वो पीछे पड़ रहा है किसके, वो स्मेल सूंघता है क्रिमिनल, कोई गलत काम करके भागा है, उसको पता लगा लेंगे आराम से। कई बार क्या होता है, एक्सप्लोजिव्स जो फटने वाली चीज़ें होती हैं वहाँ पे भी स्निफर्स डॉग्स को लेके जाते हैं ताकि पता चले। उसके अलावा कोई चीज़ ढूँढने के लिए, सर्च के लिए they use, human being use dogs और उनकी स्मेल को यूज़ करते हैं ताकि वो जो उनकी सेंस ऑफ स्मेल है वो काम आ सके। ओके, आपको अपनी सेंस ऑफ स्मेल का कब पता चला? आप कैसे, आप कई बार अ, कोई चीज़ जल रही है आप आराम से स्मेल कर सकते हो, परफ्यूम वगैरह को स्मेल कर सकते हो, खाने को स्मेल करके आप बता सकते हो कि सही है, या कई बार खाना खराब हो जाता है तो उसमें से स्मेल आने लगती है, है ना। Name that animal that you would be able to recognise only by their smell without seeing them. अच्छा, मतलब कि name the animal that you would be able to recognise, मतलब उनकी स्मेल से बिना उनको आप क्या कहते हैं, मतलब देखे बिना पहचान सकते हो। कई बार हम बहुत सारे काव को, उनमें से अलग सी स्मेल आ रही होती है, गोट को, डॉग को, कैट को, इन सबको हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं with just only using the smell, not मतलब उनको देखे बिना, सिर्फ दे-, अ, सूंघ के, उनको सूंघ के मतलब उनकी स्मेल से, ठीक है। ओके, अब आपको ये एक्टिविटी खुद करनी है। This one is for you. क्या करना है? Five things whose smell you like, जो आप खुद, मतलब जो आप, जिसकी स्मेल आपको पसंद है, और फ-, अ, फाइव थिंग्स जिसकी स्मेल आपको नहीं पसंद। ये आपके लिए है, ये मेरे लिए नहीं है, ठीक है।
हम्म, अच्छा, do the clothes of any of your family member smell, मतलब कि क्या आपके जो फैमिली मेंबर के क्लोथ्स होते हैं क्या वो स्मेल करते हैं? कई बार करते हैं, ऐसी बात नहीं है। और आपने कभी देखा होगा कि क्राउडेड प्लेस में यानी बस में, ट्रेन में क्या होता है, बहुत ज़्यादा स्मेल आती है, स्वेट की होती है, और इनफैक्ट लोग एक साथ इकट्ठे हो जाते हैं तो वहाँ स्मेल आती है। Today Rajni had to go out for some important work. आज के दिन रजनी को बाहर जाना है कोई इंपॉर्टेंट काम निपटाने के लिए। She had to leave her six month old son Deepak with her sister Sushila. अब उनको क्या हुआ, अपने छः महीने छोटे बच्चे को अपनी डॉटर सिस्टर के साथ, सुशीला के साथ छोड़ के जाना पड़ रहा है। Sushila also has a baby of the same age. Sushila का भी बेबी है सेम एज का, six month old. It was funny that both the babies did potty at the same time. अब क्या हुआ, it was funny कि वो दोनों बच्चों ने पे, uh, मतलब पॉटी करी, लेकिन uh, उसने जो सुशीला की सिस्टर थी, नहीं सॉरी सुशील, सॉरी सुशीला जो थी, उसने क्या किया, हैप्पीली क्लीन कर दिया हर डॉटर, मतलब अपनी बेटी की पॉटी तो उसने बहुत आराम से साफ कर दी, बट उसको, उसने अपना मुँह ढका दुपट्टे से जब वो अपनी बहन के बेटे की पॉटी को साफ कर रही थी। ठीक है, बहुत पॉटी पॉटी हो रहा है बट it's important क्योंकि आपको सेंस ऑफ स्मेल समझ में आएगा। ठीक है। Okay, Sushila covered her nose when she cleaned Deepak's nappy, but not when she cleaned her daughter. Why do you think she did this? देखो, होता क्या है कि हमारी जो नाक होती है ना, वो स्मेल को आइडेंटिफाई कर लेती है कि गुड स्मेल कौन सी है, नॉर्मल स्मेल कौन सी है, बैड स्मेल कौन सी है। तो जब वो अपनी बेटी को क्लीन कर रही थी, हो सकता है उसको इतनी स्मेल नहीं आई हो because वो स्टिंक ना कर रहा हो, लेकिन जब वो अपनी बहन के बेबी को क्लीन कर रही थी तो हो सकता है जिस टाइम जो पॉटी थी उसमें से ज़्यादा स्मेल आ रही हो, इसलिए उसने मुँह कवर किया हो। ठीक है, तो it's all up to our nose, क्योंकि हमारी नोज आइडेंटिफाई कर लेती है अच्छी स्मेल को भी, बुरी स्मेल को भी। How do you feel when you walk near a heap of garbage? Think of the children who spend the whole day picking things from such garbage. मतलब अगर आप कभी कचरे के दान या जहाँ बहुत सारा कचरा पड़ा होता है वहाँ से निकलते हो तो आपको स्मेल कैसी आती है। और फिर वो भी बोला है कि आप उन बच्चों के बारे में सोचिए जो पूरा दिन कचरे को उठाते हैं और मतलब, अ, वो रहते भी वहीं पे हैं, तो कितना बुरा होता है। Is a smell good or bad for everyone in the same way or does it happen on how each one feel about it? नहीं, अब ये डिपेंड करता है person to person, it depend from person. क्यों? क्योंकि हो सकता है कोई स्मेल पर्टिकुलरली किसी के लिए अच्छी ना हो और किसी दूसरे के लिए वो बहुत अच्छी हो। जैसे कुछ लोगों को पेट्रोल की खुशबू बिल्कुल पसंद नहीं होती और कुछ लोगों को पेट्रोल की जो खुशबू होती है वो पसंद होती है, मुझे पसंद है, और कुछ लोग होते हैं जिनको बिल्कुल नहीं सही जाती। सो और सो ये दीज थिंग्स आर लाइक कि हाँ पर्सन टू पर्सन डिपेंड करता है। ठीक है।
Now toss a small ball or a co- or a coin and try to catch it. Try this with both your eyes open, then close one and eye and try to catch it. When was it easier to catch? Obviously जब हमारी दोनों आईज खुली थी तो ये पॉसिबल था, इजी था कि हम उसको कैच कर लें ना। उसके बाद है imagine how it would be to have your eyes in place of your ears, would would you be able to do that which you can not do now. मतलब अगर आपकी आँखें आपके कानों की जगह है तो आप क्या आपको कुछ मुश्किल होगी करने के लिए? ऑब्वियसली मुश्किल होगी, कोई चीज़ इतनी आसान तो है नहीं। एक मिनट, मैंने कुछ स्किप कर दिया है, sorry I have skipped something. ये होने के बाद मुझे यहाँ पे आना था। Let's see, write the name of a bird which has eyes in front of its head. मतलब कि एक ऐसी बर्ड का आपको नाम लिखना है जो जिसकी जो आईज होती हैं वो कहाँ पे होती हैं, एकदम हेड के सामने होती हैं। तो इसका एग्जाम्पल क्या होगा? आउल। ठीक है। Write the name of some bird which have eyes on either side of the head. जो आइदर साइड ऑफ हेड मतलब इधर थोड़ा बगल में होती हैं और उनकी आईज का साइज कैसे होता है as compare to the head. अच्छा, उनकी आईज बहुत स्मॉल होती हैं उनके हेड के कंपैरिजन में। और कुछ एनिमल्स जो हो गए वो हो गए क्रो, पिजन, ये ग्रो लग रहा है बट इस is crow, pigeon, थोड़ी राइटिंग इससे क्लियर नहीं आती है, ठीक है। Most of the birds have their eyes on either side of the head. Mostly birds जो होते हैं उनका क्या होता है, बर्ड्स का जो आईज होती हैं वो हेड के आइदर साइड पे होती हैं। They their eyes can focus on two different thing at a time. ये फायदा भी होता है कि जो उनकी आईज होती हैं वो दो डिफरेंट चीज़ों पे फोकस कर सकती हैं एक टाइम पे। When they look straight ahead both their eyes focus on the same object. और जब वो स्ट्रेट देखते हैं, स्ट्रेट अहेड आगे देखते हैं, तो उनकी आईज फोकस करती हैं सेम ऑब्जेक्ट के ऊपर, ठीक है। एक टाइम पे दो चीजों को भी देख सकते हैं, लेकिन जब वो सामने देखते हैं एकदम तो उनकी आईज फोकस कर देती हैं सेम चीज पे। You must have seen birds moving their neck very often. मतलब आपने देखा होगा कि बर्ड्स अपनी नेक बहुत ज्यादा हिलाती हैं। Do you know why? In most of the birds eyes are fixed and cannot move, so birds have to turn their hand to, for example, if I want to look at left or a little left, I'm, I'll just look in front और फिर मैं अपनी आईज को मूव कर लूंगी। अगर मुझे राइट में देखना है मैं राइट में देख लूंगी। But with birds it is not the case because उनकी आईज ऐसे फिक्स होती हैं, तो अगर उनको उधर देखना है तो वो ऐसे नहीं कर सकते, उनको ऐसे देखना पड़ेगा। आप समझे पॉइंट? उन्हें ऐसे ऐसे क्यों देखना पड़ता है? ताकि उनकी आईज जो है वो फिक्स्ड है, तो वो उनको इधर उधर देखने के लिए आसानी के लिए उनको ये करना पड़ता है। लुकिंग विद वन और बोथ आई, अपनी राइट I को कवर कीजिए या क्लोज कर लीजिए एक हाथ से, Tell your friends to stand to your right, और अपने दोस्त को बोलिए कि अपने थोड़े राइट में खड़ा हो एट सम डिस्टेंस, और उसके बाद बोलो कि वो कोई एक्शन करे, ठीक है। Could you see your friend's action, क्या आप अपने दोस्त का आ, आ, क्या कहते हैं एक्शन देख सकते हो विदाउट मूविंग योर नेक। तो अगर आप ऐसे कर लोगे तो आप नहीं देख पाओगे, अगर कोई यहाँ पे कुछ कर रहा होगा राइट में तो नहीं देख पाओगे कुछ भी करे वो, क्योंकि एक आँख बंद है। Now try to look at your friend's action with both your eyes open but without moving your neck. अब दोनों अगर खुली हैं और अगर कोई एक्शन हो रहा है लेकिन मेरी आईज दोनों ओपन है तो यस I can see कि मेरे राइट में क्या हो रहा है। अब दोनों में डिफरेंस क्या हुआ, जब दोनों आँखें खुली थी तो मैं सब देख पा रही थी because वो पूरा व्यू आ रहा था, पर जैसे ही मैंने ब्लॉक किया अपना व्यू मैं नहीं देख पाई कि राइट में क्या हो रहा है। अब देखो ये इंपॉर्टेंट है, जब एक बर्ड फोकस करती है अपनी दोनों आईज से, बोथ आईज से किसी ऑब्जेक्ट पे, वो डिस्टेंस को एस्टिमेट कर लेती है। और जब उसकी आईज फोकस करती हैं दो डिफरेंट थिंग्स पे, it increases its range of vision, उसका जो विजन की रेंज है वो बढ़ जाती है। देखो अगर एक टाइम पे दोनों, दोनों एक जगह पे दोनों आँखों से एक टाइम पे देख रही हैं तो क्या होता है, वो डिस्टेंस को एस्टिमेट कर लेंगी। लेकिन अगर दो डिफरेंट थिंग्स को देख रही होंगी तो वो, अ, उसकी क्या होती है, रेंज बढ़ जाती है। It increases its range of vision, मतलब ज़्यादा दूर तक देख पाती है और अगर सेम टाइम पे फोकस करती है तो डिस्टेंस पे, अ, क्या कहते हैं, एस्टिमेट कर लेती है। Children will understand this better once they start observing the location of eyes of different birds. बच्चे इसको अच्छे से समझ पाएँगे जब वो पढ़ेंगे, देखेंगे कि लोकेशन कैसे कैसे होती है डिफरेंट बर्ड्स में आईज की। While seeing with one eye and they then with the two eye, children will understand how with two eye the span of vision increases. मतलब एक आंख से देखने पे और दोनों आंख से देखने पे बच्चों को समझ में आएगा कि दो आईज से जो विजन होता है ना, स्पेन, वो इंक्रीज हो जाता है। खुद हमने देखा कि एक आंख कवर करके मैं सिर्फ इधर का देख पा रही थी, इधर का नहीं देख पा रही थी जिस तरफ कवर्ड था, लेकिन जैसे ही मैंने हाथ हटाया मैं सब कुछ देख पा रही हूँ, not like पीछे का बट आसपास का जितना भी है, तो मेरा विजन का जो स्पेन है वो काफी बढ़ गया है ना। अब देखो, अब ये हमने पढ़ लिया था, आप टॉस करो एक छोटा बॉल या कॉइन और उसको कैच करने की कोशिश करो और उसको दोनों आईज ओपन के साथ करो, फिर एक आई बंद करके कोशिश करो, तो इजियर तब होगा जब दोनों आँखें खुली होंगी। Imagine how it it will be to have your eyes in place of your ears. मतलब अगर कानों की जगह पे आपके वो हैं, क्या कहते हैं, हम्म, आँखें हैं तो मुश्किल रहेगी। What you would be able to do then which you can not do now, और आप क्या कर पाओगे जो आप अभी नहीं कर पाते। इस तरह के कुछ कुछ क्वेश्चंस हैं। अच्छा, अब हम Okay, Some birds like kites, eagles, vulture can see 4 time as far as we can. अच्छा हाँ, इसका एक और चीज़, इसमें क्या होगा, हम आसपास का देख पाएँगे बट हो सकता है सामने ढंग से ना देख पाए, बट ये होगा ना टुवर्ड लेफ्ट और राइट हम अच्छे से देख पाएँगे। Now some birds like kites, eagles, vultures can see 4 times as far as we can. समझ लो हम इतना देख सकते हैं, इतना डिस्टेंस, तो वो हमसे 4 गुना बहुत आगे तक का देख सकती हैं इतनी दूर से, ठीक है। These bird can see things from a distance of 8 meters, मतलब जो हम 2 मीटर तक देखते हैं ना वो 8 मीटर तक अच्छे से देख सकती हैं। Now can you guess from what distance can an eagle in the sky can see a roti on the ground? मतलब आप क्या गेस कर सकते हो कि वो कैसे कितना देख सकती है। नॉर्मली जो कहा जाता है, इमेजिन कि it can see a distance, मतलब 2 किलोमीटर की रेंज तक वो बहुत आराम से देख सकती है। तो इसलिए कोई भी ईगल या ऊपर से जो एक बार उड़ रहे होते हैं वो एकदम से स्पॉट कर लेते हैं कि नीचे खाने की चीज़, काम की चीज़ कहाँ पर है। अब आ गए हम कलर्स पे, ठीक है। तो इसने बोला है do animal see colours? Animal can not see as many colour as we can, since how things in this picture will be seen by some animals. तो हम लोगों ने तो देख लिया प्रॉपर कलर, बर्ड ने देखा, बर्ड्स भी देखते हैं कुछ कलर्स, डॉग इस तरह देख पाता है, और ये देखो और कुछ अलग-अलग एनिमल्स हैं जो छोटे-मोटे हैं वो इधर ऐसे देख पाते हैं, ये क्लियर नहीं हुआ। It is believed that animals that are awake in the day time can see some colours. जो दिन में जगे होते हैं एनिमल्स, दिन में वो कुछ कलर्स देख सकते हैं। Those animal that are awake at night can see things only in black and white colour. जो रात को जगते हैं वो सिर्फ और सिर्फ ब्लैक एंड वाइट में देख सकते हैं, ठीक है। Sharp ear. In class 4th, you read that we cannot easily see birds' ears. Their ears are small holes covered with feathers. हम ब-, जो बर्ड्स होते हैं उनके कान क्यों नहीं देख सकते? क्योंकि छोटे-छोटे से होल्स होते हैं जो फेदर से कवर्ड होते हैं, ठीक है। उसके बाद लिखा है आपको क्या करना है, आपको 10 एनिमल्स का नाम लिखना है whose ears can be seen. तो बहुत सारे हैं, एलिफेंट हो गए, डियर हो गए, डॉग हो गए, कैट हो गई, बहुत सारे, there are many, आप सर्च भी करोगे आप देख पाओगे। उसके बाद है ना name of some animals whose ears are bigger than our ear, जिनके जो ईयर हैं वो हमारे ईयर से बहुत बड़े हैं, तो उनके ईयर कौन कौन हो गए, जेब्रा हो गया इस, इस केस में, एलिफेंट हो गया, बफेलो हो गया, बहुत सारे ऐसे, अ, एनिमल्स हैं जिनके ईयर्स, कान हमसे बड़े हैं, ठीक है। Is there some link between the size of animals, animal ears and their hearing? Yes.
ये पॉसिबल है कि जिनके कान बड़े होते हैं वो ज़्यादा बेटर तरीके से सुन पाते हैं हमारे कंपैरिजन में, ठीक है। अब यहाँ पे एक एक्टिविटी दे रखी है, उसको क्विकली पढ़ लेते हैं। फॉर दिस एक्टिविटी एक क्वाइट प्लेस ढूंढो स्कूल में और अपने एक फ्रेंड को बोलो कि वो शॉर्ट डिस्टेंस पे खड़ा हो जाए, खड़ा हो जाए and ask him to say something softly, और उसको बोलो कि कोई चीज़ बहुत आराम से बोले, बहुत चिल्ला के नहीं, बहुत आराम से बोलनी है। The rest of you should listen carefully, और अब बाकियों को क्या करना है, बहुत ही ध्यान से सुनना है। Then all of you put your heads behind your ears as shown in the picture. उसके बाद सबको क्या करना है, अपने हाथों को अपने कान के पीछे ऐसे रखना है। Let the same child say something again as softly as before, in which case which was the sound sharper. मतलब पहले तो नॉर्मली सुना आपने, फिर ऐसे करके सुना, तो किस केस में जो साउंड था वो बेटर आया। अपने फ्रेंड्स को भी आप ये करने को बोलो। अच्छा, put your hands over your ears and say something, can you hear your own voice. आपको अगर आप कान पे हाथ रख के अपनी कोई बात सुनते हो तो क्या पॉसिबल है? अच्छा ठीक है, जब आपने हाथों को ऐसे रखा तो साउंड बेटर था, ठीक है, वो बेटर साउंड आया जो आप सुन पाए। और उसके बाद लिखा है पुट, अच्छा पुट your hand वाला हो गया, और जब आप ये करोगे तब भी आप अपनी आवाज़ सुन सकते हो, ठीक है। Okay, sit near a desk, आपको क्या करना है, डेस्क के पास बैठना है, डेस्क को ऐसे टैप करना है अपने हाथों से, बहुत ध्यान से सुनना है। Now put your ear on the desk, उसके बाद कान को डेस्क पे रख लेना है, और जैसे इसमें दिखा रखा है फोटो में, ये वाली फोटो में, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, आपको टैप करना है डेस्क पे अपने हाथों से और फिर से सुनना है। Was there any difference in the sound of the tap, क्या आपको कोई साउंड मतलब डिफरेंस लगा जब आपने ऐसे टैप करके सुना और जब आपने एकदम नीचे ले जाके सुना? तो ऑब्वियसली जब आप एकदम नीचे ले जाके डेस्क पे, अ, कान रख के सुनोगे तो बहुत बेटर तरीके से आपको सुनाई देगा, ठीक है। This is how snakes hear. They do not have external ears which you can see. They only feel the vibrations on the ground. तो ये क्वेश्चन बड़ा अच्छा हो गया कि स्नेक्स क्या करते हैं, डायरेक्टली उनके पास एक्सटर्नल ईयर्स नहीं होते सुनने के लिए, but they feel the vibration on the ground. तो क्या करते हैं वो वाइब्रेशन को सुन के फील करते हैं and then they hear. Sound send messages. High up on a tree, a langur warns other of danger like a tiger or leopard. एक ट्री पे एक लंगूर बैठा था, उसने दूसरों को मतलब ऐसे बोला कि देखो टाइगर और लेपर्ड जैसा खतरा है। The langur does this by making a special warning call. और जब लंगूर ये करता है तो वो कैसे करता है, एक स्पेशल वार्निंग कॉल, चेतावनी वाली कॉल देता है। Birds also give alarm calls to warn about the danger. कई बार बर्ड्स भी अलार्म कॉल देती हैं डेंजर के बारे में बताने के लिए कि खतरा है।
Some birds even have different sounds for different kind of danger. कुछ बर्ड्स ऐसी होती हैं जिनके पास डिफरेंट डिफरेंट साउंड निकलते हैं अलग अलग डेंजर्स के लिए, अलग अलग खतरों के लिए। For example, there is a different warning call if the enemy is coming from the sky और if the enemy is on the ground. मतलब अगर ऊपर से कोई एनिमी आ रहा है तो उसके लिए अलग साउंड है और कोई ग्राउंड पे से कोई एनिमी आ रहा है तो उसके लिए अलग साउंड है। Fishes give alarm by electric signal. और जो फिशेज होती हैं वो अलार्म कॉल देती हैं कैसे? इलेक्ट्रिक सिग्नल्स के थ्रू। ये याद रखना है हमें। बर्ड्स कैसे देते हैं और ये क्यों देते हैं, कैसे देते हैं। जो स्नेक्स होते हैं they hear by vibration. Some animals start behaving in a different way when an earthquake और storm is about to come. कुछ एनिमल्स जो होते हैं they start behaving in different way, मतलब वो अजीब सा बिहेव करने लग जाते हैं जब कभी अर्थक्वेक, ठीक है, ज़मीन हिलती है पूरी, तो आपने देखा होगा फिश और डॉग बहुत अजीब बिहेव करते हैं। People who live in forest and can observe such behaviour of animal come to know of the danger. In animals को ना पहले ही आइडिया लग जाता है कि कोई खतरा है, because of the frequency, because of the waves, they they get this idea. अब देखो दिसंबर 2004 में कुछ ट्राइब्स जो फॉरेस्ट में रह रहे थे अंडमान आइलैंड के, उन्होंने नोटिस किया कि एनिमल्स बहुत ही डिफरेंट मैनर में बिहेव कर रहे हैं। दे गेस्ड सम डेंजर, उन्होंने कुछ गेस कर लिया कि खतरा है। So they moved away to safer part of the island. और उसके बाद वो कहाँ मूव कर गए? जो बेटर सेफ प्लेस थी उस आइलैंड की, वहाँ पे मूव कर गए। Soon after the island were hit by the tsunami but people were saved. उसके बाद क्या हुआ, उस आइलैंड पे सुनामी आई लेकिन वो बच गए क्योंकि उनको पहले ही पता चल गया था। ठीक है, डॉल्फिन्स भी डिफरेंट साउंड बनाती है to give messages to each other. Dolphin क्या करती है, डिफरेंट साउंड्स बनाती है ताकि वो मैसेजेस दे पाए। Scientist believe that many animals have a special language of their own. तो साइंटिस्ट को क्या लग, मतलब वो बिलीव करते हैं कि कई एनिमल्स की अपनी स्पेशल लैंग्वेजेस होती हैं, they have their own special languages. अच्छा, can you understand the sound of some animal? क्या आप किसी एनिमल का साउंड uh, समझ सकते हो? अब ऑब्वियसली अगर कोई एनिमल है जो हम पालते हैं, डॉग वगैरह हैं, उनके हम साउंड समझ सकते हैं। To do some animal understand your language? क्या कोई एनिमल हमारी लैंग्वेज समझते हैं? Yes, it happens. Dog, cat, parrot, इनके साथ ये होता है। No, say it with sounds.
Just like birds and dolphins, you can also make your own language of sound for giving messages. मतलब डॉल्फिन और बर्ड की तरह आप अपनी खुद की भी एक लैंग्वेज डेवलप कर सकते हो। उसके बाद कह रहा है remember you have to talk to your friend with only sounds and no words. अगर आप ये एक्टिविटी करते हो तो आपको अपने दोस्त से बात करनी है केवल साउंड के थ्रू एंड नो वर्ड्स, कोई बातें वैसे शब्दों में नहीं होंगी। How and when will you need to give an alarm call, और कब और आपका कैसे आपको अलार्म कॉल देने की जरूरत पड़ेगी। For example when the teacher is coming to the classroom, एक कोड वर्ड बना लो कि टीचर आने वाला है, और फिर एक, एक प्रॉपरली कोई आवाज निकालो कि ये, ये साउंड किसके लिए है, टीचर के लिए। Now sleeping waking, some animals go into a long deep sleep in certain season. कुछ एनिमल्स क्या करते हैं, बहुत ही लॉन्ग डीप स्लीप, मतलब बहुत लंबे टाइम के लिए दे गो फॉर स्लीप कुछ सर्टेन सीजन के लिए, और उसके बाद आप उन्हें कई महीनों तक नहीं देख सकते। Have you noticed that during the cold season you can not see any lizard in the house? कि मतलब जब बहुत ठंड होती है तो आप किसी भी लिजार्ड को नहीं देखते हो घर में, वो एकदम खत्म हो जाती हैं, गायब हो जाती हैं। Where do you think they have gone? और आपको कहाँ लगता है वो कहाँ जाती हैं? वो थोड़ा गर्म एरियाज में, जो गर्म प्लेस होती हैं वहाँ मूव कर जाती हैं अपने आप को सर्दी से बचाने के लिए। ठीक है, ओके। स्लॉथ के बारे में पढ़ लेते हैं। ये एनिमल का नाम स्लॉथ होता है। इसका फेस देखो बड़ा क्यूट सा होता है। ये बियर की तरह लगता है बट होता नहीं है। It is a sloth. ये ऑलमोस्ट सत्रह घंटे सोता है दिन में, और क्या करता है, ट्री पे या उसकी ब्रांच पे ऐसे लटका हुआ होता है। अभी इसमें आपको पढ़ना है आगे, इसमें नहीं है, बट एर्बोरियल एनिमल हम इनको बोलते हैं जो पेड़ पे बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हैं। The sloth, uh, the sloth eats the leaf of the same tree on which it lives. जिस पे वो रहता है उसी ट्री की वो लीव्स को धीरे-धीरे खाता है। It hardly needs anything else. When it has eaten enough leaf from that tree, it moved to the nearby tree. <laughs> जब उसका काम हो गया, उसने बहुत सारी लीव्स खा ली उस पेड़ से, फिर दूसरे पेड़ पे वो मूव कर जाता है। Sloths live for about forty years. चालीस साल के लिए ये लोग रहते हैं, मतलब मोस्टली इनका लाइफ स्पेन ये है। और इस पूरे टाइम में they, they move around eight trees. अब देख लो कितना लेजी एनिमल है ये। Once a week it comes down from the tree to relieve itself. <laughs> मतलब वीक में एक बार वो नीचे उतर के आता है डाउन, ताकि वो अपने आप को रिलीव, रिलीव कर सके। Now if you were to show a sloth daily routine, sleeping and waking in a 24 hour clock, this is what the clock would look like. ये देखो, यहाँ पे दे रखा है, ये है स्लीपिंग आवर टाइम, मतलब देख रहे हो 24 घंटे में से कितना टाइम तो उसने सोते हुए निकाल दिया, और ये वो टाइम है सिर्फ इतना सा जिसमें वो क्या है, अवेक है। और ये देखो लिजार्ड तो पूरे टाइम के लिए क्या होता है, clock for a house lizard in the winter. Winter में क्लॉक अगर हम दिखाएँगे तो पूरे टाइम के लिए वो सो रही होती है, लॉन्ग स्लीप के लिए, लॉन्ग स्लीप पे चली जाती है, ठीक है। Given here is the sleeping time of some animals, कुछ एनिमल्स का स्लीपिंग टाइम है, ठीक है। अब write below each picture of how many hours a day that animals sleep, ठीक है, हमें लिखना है तो ये हम लिख देते हैं, ठीक है। When you see different animal, do you have any questions about them? आप कभी किसी एनिमल को देखते हो तो क्या आपके दिमाग में क्वेश्चन आता है? तो आप उस क्वेश्चन की लिस्ट बना सकते हो। अब टाइगर के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। A tiger can see 6 time better at night than most of us. मतलब वो हमसे 6 गुना बेटर तरीके से, बेटर विजन के साथ देख सकते हैं। जितना हम देखेंगे वो उनसे 6 गुना बेटर देख सकते हैं। The tiger's whiskers are very sensitive and can sense the movement or vibration in the air. अब जो टाइगर्स होते हैं ना, उनके, जस्ट अ मिनट, यस, उनके जो विस्कर्स होते हैं बहुत सेंसिटिव होते हैं एंड वो कोई भी मूवमेंट जो होती है उसको सेंस कर लेते हैं। They can sense the movement. Whiskers मतलब ये जो आपको वाइट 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 दिख रहे हैं ना, जो मूछे काइंड ऑफ होती हैं उनकी, उनको बहुत, अ, वो बहुत ही सेंसिटिव होते हैं और कोई भी चेंज होता है एयर में, वाइब्रेशन होता है, उसको बहुत जल्दी सेंस कर लेते हैं। इसीलिए वो टाई, अ, जो डार्क में आराम से मूव कर पाते हैं और अपने प्रे को, प्रे मैंने बताया था, जैसे डियर को अगर टाइगर अगर डियर को खाता है तो डियर टाइगर का प्रे हो गया, ठीक है। और एक टाइगर की जो सेंस ऑफ हियरिंग होती है वो इतनी शार्प होती है, मतलब इतने अच्छे से वो सुन सकता है कि वो लीव्स की रसलिंग, जो लीव हल्की बहुत हिल रही है उसमें, और कोई एनिमल जो मूव कर रहा है, उन दोनों के मूवमेंट में डिफरेंस को पता लगा सकता है। मतलब टाइगर की सेंस ऑफ हियरिंग बहुत शार्प होती है, वो इजीली आइडेंटिफाई कर सकता है कि कब लीव्स हिल रही हैं और कब एनिमल कोई मूव कर रहा है। The ears of the tiger can move in different direction and this helps to catch the sound from all around. जो टाइगर के ईयर्स होते हैं वो सारी डायरेक्शन में मूव करते हैं, they move in all the direction, और उससे क्या होता है, इजीली जो साउंड होता है ना उसका पता लगा लेता है हम, वो टाइगर की कहाँ पे क्या हो रहा है।
Tiger make different sound for different purposes, like when it is angry or to call out to a tigress. It can also roar or snarl. Its roar can be heard up to 3 kilometer away. मतलब वो बहुत सारे साउंड निकालता है टाइगर फॉर डिफरेंट पर्पस। हर पर्पस के लिए एक साउंड है। अगर वो एंग्री है, अगर वो किसी टाइग्रेस को कॉल कर रहा है, या वो नॉर्मली जब रोअर करता है तो वो 3 किलोमीटर तक सुना जा सकता है। और ये है कि टाइगर, जैसे जू में भी आप जाओ, आप टाइगर को देख के आगे बढ़ जाओ और बाद में वो रोअर करेगा तो आपको बहुत आगे तक भी सुनाई देगा। Each tiger has its own area which may cover several kilometre. Her tiger का अपना एक एरिया होता है कुछ किलोमीटर्स तक। Tiger mark their area with their urine. वो भी अपने यूरिन से अपना एरिया को मार्क करते हैं। A tiger can at once come to know if there is another tiger in its area by the smell of the urine. और क्या होता है, टाइगर को पता चल जाएगा कि, अ, दूसरा टाइगर आया है just by the smell of the urine. एक और चीज होती है कि एक टाइगर दूसरे टाइगर के एरिया में जाना अवॉइड करेगा, ठीक है, जैसे डॉग के केस में होता है। Now the tiger is one of the most alert animal and yet today tigers are in danger. मतलब टाइगर इतना अलर्ट एनिमल है तब भी, अ, जो टाइगर है वो इतना खतरे में है। तो वो बोल रहे हैं कि ऐसा क्यों है कि इतना अलर्ट होने के बाद भी टाइगर खतरे में है। What do you think are some of the dangers to tiger in the jungle? आपको क्या लगता है कुछ डेंजर्स जो हैं वो कौन से हैं? देखो, सबसे बड़ा डेंजर तो ह्यूमन बीइंग से ही होता है, हंटिंग, ठीक है। दूसरा है, आप उसका घर है, आप मतलब कि उसका जो फ-, अ, घर है रहने का, आप उसको तोड़ रहे हो। वो इतने बड़े जंगल में रहता था एक टाइम पे, इतने बड़े में सब खत्म कर दिया, पेड़ खत्म कर दिया, इतना सा एरिया रह गया, तो टाइगर कैसे रहेगा? Yes, human beings are a very big threat to animals. और टाइगर को कई बार लॉयन से भी खतरा होता है, वैसे तो इतना नहीं उनके बीच में लड़ाई होती, बट फिर भी। Do you know that today many animals are killed and their parts are sold? आज भी ऐसा होता है, मतलब बहुत होता है कि कई एनिमल्स को मार के उनके कुछ पार्ट्स को बेचा जाता है। एलिफेंट्स को किल किया जाता है उनके टस्क के लिए, आप देखते हो ना उनके दांत जो होते हैं उसके लिए। राइनोसोरस के भी हॉर्न होते हैं, यहाँ पे बहुत कीमती होते हैं वो, उन, उनको मारा जाता है उस हॉर्न के लिए, टस्क के लिए। टाइगर, क्रोकोडाइल और स्नेक्स को उनकी स्किन के, स्किन के लिए मारा जाता है। क्रोकोडाइल की स्किन से, अ, बैग बनते हैं महँगे वाले एकदम। मस्क डियर और वो जो होता है उसको थोड़े से सेंट के लिए, उसकी चर्बी से हल्का सा, उसकी स्किन से थोड़ा मतलब होता है ना कि स्मेल आती है अच्छी, तो उसकी स-, सेंट बनाने के लिए उसको मारा जाता है। और जो लोग, जो ह्यूमन बींग्स या पीपल जो एनिमल्स को मारते हैं उनको हंटर्स बोलते हैं, और जो इन सब चीज़ों को बेचते हैं मार के उनको पोचर्स बोलते हैं।
अब क्या हुआ, जो नंबर ऑफ टाइगर्स हैं और कई अदर एनिमल, उनका नंबर हमारी कंट्री में क्या हो रहा है, रिड्यूस हो रहा है। There is a danger that some of them will soon disappear, और खतरा भी है एक टाइम पे ऐसा होगा कि सारे के सारे डिसअपियर हो जाएंगे। To protect the animals our government has made some forest as protected areas. In animals को बचाने के लिए हमारी गवर्नमेंट ने क्या किया, कुछ एरियाज ऐसे बना दिए कि वहां पे कोई भी घुस नहीं सकता, मतलब परमिशन चाहिए और सिर्फ साइट सीइंग के लिए, देखने के लिए घुस सकते हैं, वरना नहीं घुस सकते। Some of them are the Jim Corbett National Park, सुना होगा आपने, उत्तराखंड में है Jim Corbett National Park, Ghana है भरतपुर डिस्ट्रिक्ट में। इन एरियाज में कोई भी एनिमल्स को हंट नहीं कर सकता, ठीक है। नाउ वेयर आर अदर, बहुत सारे नेशनल पार्क हैं, आप सर्च करोगे आपको बहुत सारे मिल जाएंगे, उनके बारे में आप लोग लिख सकते हो, ढूंढ सकते हो। और have you notice that sometime singer put their hands on their ear when they sing, मतलब कई बार क्या होता है लोग ऐसे कानों पे हाथ रख के गाते हैं। Give example of animal that may have very strong sense. बहुत सारे एनिमल्स अभी हमने पूरा पढ़ा है कि जिनकी बहुत स्ट्रॉन्ग सेंस होती है। ये उसके बाद आपकी एक एक्टिविटी है which you can do, but ये चैप्टर हम ऑलमोस्ट ख़त्म कर चुके हैं। कभी बाद के किसी पार्ट में वैसे तो क्वेश्चन भी हम कंप्लीट कर चुके हैं, अ, जो हमने बीच-बीच के क्वेश्चन थे उनको अच्छे से देख लिया। तो आई एम होपिंग कि ये चैप्टर आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। साथ के साथ क्वेश्चन भी हमने कवर कर लिए हैं, एक बार पढ़ लिए हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है, समझ में आया है, तो लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब और शेयर कर दो अपने नोन के साथ जिनको ज़रूरत है। और डायरेक्टली मेरे चैनल पे जाओ, फ़िफ्थ क्लास की प्लेलिस्ट मिल जाएगी EVS की, जिसमें सारे चैप्टर आपको ये मिलेंगे, जो भी काम के होंगे आप उनको पढ़ सकते हो, ठीक है। जाके मेरे चैनल पे प्लेलिस्ट पे देखना, सारे चैप्टर वहाँ मिलेंगे, वरना कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको मिल जाएगा। Thank you so much.